देश में दिवाली की धूम शुरू हो चुकी है, बाजार भी दिवाली की तैयारियों में जुट गया है। आपके मन में भी यही सवाल होगा कि अगले samvat में कमाई के लिए कहाँ फोकस करना है। यू एस में चुनाव, मिडिल ईस्ट संकट, चाइना का स्टिमुलस, एफ I S की बिकवाली और अर्निंग सीजन के थोड़े से प्रेशर, इन सब के बीच में कहाँ आपको ध्यान देना है। इन सब सवालों को सुलझाने के लिए और आपकी दिवाली को रोशन बनाने के लिए हम एक खास शो लेकर आए हैं। दिवाली पर कमाई की थीम पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ एनाम होल्डिंग्स के डायरेक्टर Manish Chokhani जुड़े हैं। मनीष जी एक मैक्रो पर बहुत शानदार पकड़ रखते हैं, एक एस स्टॉक पिकर भी हैं और उनका एक यूट्यूब चैनल भी है जिन पर अगर आप जाएंगे तो बहुत शानदार मनीष जी सिंगर भी हैं और शायद जितने अच्छे वो स्टॉक पिकर हैं उससे ज़्यादा अच्छे सिंगर हैं। मनीष जी, सबसे पहले दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं और हमारे स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you. नहीं, शुभकामनाएं। और पिछला samvat तो बहुत ही अच्छा गया सबके लिए। I hope आने वाला भी साल हमें ऐसे ही अपॉर्चुनिटीज़ दे।
ओके, ये samvat अभी शुरू होगा खैर अगले शुक्रवार से, लेकिन इससे पहले क्या थोड़ा मार्केट कुछ रिस्क फैक्टर्स बता रहा है? इस बार के जो अर्निंग सीजन आया, जो कमेंट्री आई कंपनीज की स्पेशली कंजम्पशन में, तो जिस तरीके की हमने डिक्लाइन देखी बजाज ऑटो में, हेवेल्स में, जिस तरीके के हमने रिएक्शन देखे, क्या थोड़ा सा एक रियलिटी चेक मिला मार्केट को?
नहीं, एब्सोल्युटली सही कहा। और हम I think पिछले छः महीनों से जो मैं और मेरे कॉलीग हैं मार्केट में, जो पच्चीस तीस साल से जो है ना जो है मार्केट में, सब आके ये कॉशन दे रहे हैं कि जो पोस्ट कोविड में बूम चालू हुआ था, तो जो कंज्यूमर थे वो जो के शेप रिकवरी हम बात करते हैं कि ऊपर में आके हम बड़े घर की की ओर आकर्षित हो रहे थे, बड़ी गाड़ियाँ ले रहे थे, होम इम्प्रूवमेंट हो रहा था, ट्रैवल और टूरिज़्म बहुत हो रहा था, उसमें डेफिनेटली थोड़ा स्लो डाउन है because वो एक बार जो अनलॉक ट्रेड जिसे कहते हैं that has played out. जो भारत सरकार के साइड से जो स्टिमुलस पैकेज मिला था by way of railways, defence, infrastructure, वो भी आफ्टर ये इलेक्शन रिजल्ट आने के बाद वो थोड़ा डाइवर्ट हो रहा है कि थोड़ा सोशल एक्सपेंडिचर की तरफ भी जाए। एंड एक्सपोर्ट साइड में जो दुनिया में स्लो डाउन हुआ है, तो तीनों जो आपके इंजन है to give you earning growth, they have definitely slowed down. And market also याद रखिए कि कोविड लो से हम सात हज़ार के इंडेक्स से पच्चीस हज़ार पे हैं, तो ऑलमोस्ट थ्री सवा तीन गुना हो गया। एंड नॉर्मली ये देखा रह जा है कि अपने देश में पंद्रह परसेंट जैसी कंपाउंडिंग होके पाँच साल में डबल होते हैं और दस साल में चार चार गुना होते हैं। अब वो ज़्यादा हम लोग ने उसको अपफ्रंट कर लिया, तो some amount of consolidation, sideways movement की अर्निंग कैचअप होए। एंड जो अनब्राइडल्ड बूम हुआ है अक्रॉस ऑल कंपनीज, जिनकी अर्निंग रिपीट नहीं हो पाएगी, I think there is some reason to pause and take stock. And definitely portfolios पिछले तीन छः महीने में आपने देखा होगा most investors have gone towards defensive businesses कि I T, pharma, F M C G की ओर गए हैं। The valuations were not defensive but businesses were. और वहाँ भी जब हिट आना चालू हुआ तब फाइनली ये समझ में आ रहा है कि market is about taking asymmetrical bet, कि रुपए का माल आठ आने में मिले तो ठीक है, आजकल रुपए का माल दो रुपए में मिल रहा है।
हम्म
सो, हर साल कमाई का नहीं होता है, कोई साल डाइजेस्ट करके बैठने का भी होता है। सो, शायद ये ऐसा साल हो।
नहीं रुपए का नहीं, इशू क्या हो गया, मार्केट को आदत क्या लगी थी, रुपए का दो रुपये मिल रहा था, दो रुपए का डेढ़ हो जाता था तो डेढ़ पे ही ले लेते थे, तो अभी दो का डेढ़ तो हो गया है, तो अभी भी लेकिन ले, लेना नहीं है, अभी वेट करना है कि
Correct करेक्ट right. I think सी दो चीज़ होते हैं, यहाँ तो आपका टाइम होराइजन इतना लंबा है, जैसे I spoke in the past कि इन्फोसिस जैसी कंपनी दो हज़ार में जब टॉप बनाई थी तो पैंतालीस पैंतालीस बिलियन डॉलर की टॉप बनी थी और ये आज करीब नब्बे बिलियन डॉलर पे है। तो अगर रुपी का डिवैल्यूएशन भी लें तो चार गुना हुआ बीस चौबीस सालों में। इंडेक्स इस दौरान में उस टॉप से ऑलमोस्ट पंद्रह गुना हो गया, चौदह पंद्रह गुना हो गया।
हाँ।
तो just buying the best company at the wrong price will not give you a return. और वो काफ़ी कंपनियों के साथ आज मिसप्राइसिंग चल रही है। सो, आपको ये देखना है कि आपका रिटर्न एक्सपेक्टेशन क्या है और किस पीरियड में है। अगर मैं अपना होराइजन लंबा कर दूं तो maybe some of the companies that हम लोग भी हंड्रेड परसेंट कैश तो जाते नहीं हैं, बट सम कंपनीज में return expectations have become sub fifteen percent, double digit आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आज अर्निंग ग्रोथ डबल डिजिट में नहीं आ रहा है। सो, जब तक वो एक्सेलरेशन वापस नहीं आएगा आपको शांति रखनी पड़ेगी।
हम्म ये जो एनालॉजी आपने यूज़ की इन्फोसिस वाली, वो क्या आ, दस साल बाद हम H D F C bank के को लेके भी यही कह रहे होंगे?
हाँ जी। सो, ये भी बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया आपने, क्योंकि दो हज़ार दस से बीस के बीच में जो क्वालिटी में you know expansion हुआ था मल्टीपल्स का, तो Kotak bank, H D F C bank, Bajaj finance in financials और नेस्ले या पेज इंडस्ट्रीज़ और ये सब अगर आप देखें, जब ये बुल मार्केट चालू हुआ, पिछले बुल मार्केट के लीडरों ने इस मार्केट में रिपीट नहीं किया। एंड ये बुल मार्केट चालू हुआ पी एस यू से एंड पी एस यू banks, तो जो even other than P S U bank हम you know discard करते थे आई सी आई सी आई बैंक को या एक्सिस बैंक को, एस बी आई को, कनारा बैंक को and so on, they showed tremendous amount of returns, जबकि Kotak and Bajaj Finance and H D F C have actually gone nowhere. Same thing मुझे याद है, मेरे पास प्री कोविड नेस्ले करीब सोलह हज़ार में मैंने बेचा था, it's fifty percent up, market is three and half times.
three times. हाँ,
So underperformance has come in quality mm. and full bull market has been in uh, cyclicals. Mm. So industrial जो पुराने बुल मार्केट था दो हज़ार आठ का, जिसमें हमने सबको डिस्कार्ड कर दिया था, power, infrastructure, real estate, they have led this bull market.
या
और अब उनकी वैल्यूएशन ऐसे हो गई कि ताज्जुब होता है कि लोग क्या सोच रहे हैं, इसमें क्या हो जाएगा।
हाँ हाँ
सो, एक बिजनेस का परफॉर्मेंस होता है और एक मार्केट का परफॉर्मेंस होता है, और जब मार्केट एक्सेस डिस्काउंट करता है तो थोड़े पीरियड को आपको डाइजेस्ट करना पड़ेगा।
हाँ।
अब coming back to the H D F C of the world की इतना हेटेड स्टॉक हो गया है कि I will not be surprise कि अगले साइकिल में now these bank start leading again.
Okay, these bank start leading again, तो बिल्कुल। अच्छा, एक सिंस आपने के शेप रिकवरी की बात की थी, क्या मार्केट में के टॉप का रिस्क है कल?
हाँ जी,
<laughs> मतलब अब आप देखिए Hyundai का तो I P O आ गया, लिस्टिंग भी हो रही है, आ, कह रहे हैं कि एक दो और बड़े कोरियन I P Os भी आएंगे, आ, तो क्या वहाँ से थोड़ा सा रिस्क फैक्टर लग रहा है?
सी पिछले छः महीने में अगर मैं गिनूँ, if I am not wrong, करीब तीस बिलियन डॉलर का सप्लाई आया है मार्केट में, और उस तीस बिलियन में पंद्रह billion has come from companies which are raising to grow, which is a good thing, and पंद्रह billion has come from promoter sale and private equity sale, जो कि उनके जेब में पैसा वापस जाता है और शायद घूम के थोड़ा बहुत बाजार में आता है वापस, but it doesn't create productive capacity.
O F S
And उस लाइट में अगर आप देखें, हर देश का हर स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर, यू एस ए से चालू करें तो वर्लपूल एंड जी ने आके अपने शेयर बेचे, यू के को देखें तो बी ए टी ने आके अपना और वोडाफोन ने आके अपना शेयर बेचा, जापान में देखें तो एटलीस्ट सुमिटोमो मुझे याद है जिसने आके मदरसन बेचा, सिंगापुर से भी सिंगटेल ने आके भारती टेलीकॉम बेचा, तो कोरियन क्यों पीछे रह जाए, तो वो भी आ गए। और हमारे प्रमोटर भी जो इंडियन है, टाटा सन्स ने भी टी सी एस बेचा,
हाँ।
अनिल अनिल अग्रवाल ने आपके वेदांता बेचा। तो मैं I don't want to go after the whole list, but जो मैं कहता हूँ नॉलेजेबल इन्वेस्टर है वो आके शेयर बेच रहा है और जो रिटेल इन्वेस्टर है वो खरीदते जा रहा है।
हाँ।
और इसमें मुझे एक बहुत अच्छा वाक्य याद आता है मार्क फेबर का, वो बोलते हैं beginning of the bull market में the promoter has the vision and the investor has the money, by the end of the bull market the promoter has the money and the investor has the vision.
हाँ। है कि एक मेल्टअप जैसा फेज कि अगले दो तीन सालों में एक एकदम मेल्टअप आ जाए, जितना भी गेन्स है, ये I think आपका पहले वेल डॉक्यूमेंटेड व्यू रहा भी है कि पूरा फ्रंट लोडेड हो जाए।
Right, I think so कि मैंने पहले भी कहा आपके अर्लियर इंटरव्यूज़ में कि हर दशक में जब से यू एस ने गोल्ड स्टैंडर्ड को अबेंडन किया, वो एक्सेस मनी जो प्रिंटिंग होती है वो कहीं ना कहीं जाके उछलती है। तो सिक्सटीज़ में जो निफ्टी फिफ्टी स्टॉक हुए थे अमेरिका में, वॉल्ट डिज्नी, कोडैक और ये सब, सेवेंटीज़ में आके उसने ऑयल मार्केट में जब बूम हुआ था तो गोल्ड एंड सिल्वर का टॉप बना था। एटीज़ में ये इमर्जिंग मार्केट्स में आया और उस time emerging market was Japan and Taiwan और वहाँ पे टॉप बना।
Japan चालीस साल तक रहा जो।
नाइन्टीज़ में नैस्डैक का टॉप बना जो दो हज़ार में जाके पीक हुआ। दो हज़ार से दो हज़ार दस में ब्रिक्स कमोडिटीज़, माने China and commodities was the theme of that decade.
दो हज़ार दस से दो हज़ार बीस वाज टेक एंड फैंग, जिसको इन्होंने एक्सटेंड कर लिया है with money money printing after Covid. ये दशक is the decade of again hard assets, कि इसमें कमोडिटीज़ और इस टाइम गोल्ड, सिल्वर, यूरेनियम में जो आप ब्रेकआउट देख रहे हैं, I think the prices will be far higher than what people can imagine. And incidentally बीस साल का जो रिकॉर्ड है, gold and Sensex returns are the same.
हाँ।
तो हम इतना मेहनत करते हैं, शेयर ढूंढते हैं, मेरी wife is performing better than me, so maybe this is the Diwali for the wife to celebrate.
हाँ।
But having said that, I do think कि ये डेकेड में इमर्जिंग मार्केट्स एंड हम अपनी डेमोग्राफिक डिविडेंड पे बहुत ध्यान देते हैं, बट इंडोनेशिया जैसा मार्केट भी बहुत पीछे नहीं है और इंटरेस्ट रेट भी वहाँ कट होने वाले हैं।
हाँ।
तो I think there is back to this period of hard assets and like I said, commodities and precious precious minerals.
हाँ। Okay, आपने एक चीज़ कही थी कि investors must buy where earnings growth and sustainable R O E is less than multiple being paid.
Correct,
तो हमारे जो व्यूअर्स उनको समझाता हूँ, बेसिकली अच्छी कंपनियां ठीक भाव पे खरीदनी है।
right.
ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ हैं क्या इस समय market?
See, the good thing about India is कि इतना वाइड हो गया ये बेस कि आज भी I I love giving the statistic कि एक सौ तीस कंपनी में पचहत्तर परसेंट हिंदुस्तान ख़त्म हो गया in terms of market cap, कि ग्यारह कंपनी में पच्चीस परसेंट आ गया, one point two trillion dollar जैसी मार्केट कैप है पर ग्यारह कंपनी में। उसकी अगली तीस तीस इकतीस कंपनी में अगला one point two trillion dollar आ गया। उसके बाद करीब अस्सी कंपनी है, अस्सी पचासी कंपनी है जिसमें next one point two trillion आया। तो एक सौ तीस बत्तीस कंपनी में पचहत्तर परसेंट हिंदुस्तान ख़त्म हो गया। बट जो टेल है तीन सौ सेवेंटी उसके बाद के जो हैं उसमें इतने कंपनीज बढ़ चुके हैं एंड ऑल्सो साइज जो हो गई है अभी कि छोटी कंपनी आज हम लोग स्मॉल कैप को गिनते हैं तीन बिलियन डॉलर, यानी पच्चीस हज़ार करोड़ पे तो स्मॉल कैप मानते हैं उसको। सो, हर सेक्टर में आज अपॉर्चुनिटी है और ये रोटेटिंग बुल मार्केट जैसे मैंने कहा कि अगर ये चालू हुआ, defence, infrastructure, railways, capital goods, real estate, travel, tourism, they have all been pulled to an extreme. Like the stock of last year has been, say, Trent and Zomato. Again, fantastic companies, but the prices have been pulled to an extreme ki to see returns in a ten year perspective is difficult from here, even though they perform very well. Hmm. तो अगर जो जैसे आप बोरिंग स्टॉक देखते हैं, एक एंड में आपको जैसे H D F C bank का आपने जिक्र किया, hmm. या नीचे देखें रिन्यूएबल्स की थीम अच्छी चल रही है, या I am just thinking मैंने मैंने भी क्या किया last, airlines for example still doing well and lot of scope over there, which are not traditionally the best businesses to put money, but like I said, asymmetrical bet कि रुपए का माल आठ आने में मिल रहा है या इसका चांस है कि मैंने रुपया भरा है पर इसकी अर्निंग दो हो सकती है, वहाँ पे खाली हमें देखना है।
ओके, एक काम करते हैं, छोटा सा ब्रेक लेते हैं। जो एग्जाम्पल दिए मनीष जी ने, थोड़ा उन्हीं पर बात करेंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद।
ओके, चलिए अब हम ब्रेक के बाद, ब्रेक से पहले रादर कुछ एग्जांपल्स की बात कर रहे थे, उन पर बात करते हैं मनीष जी के साथ। मनीष जी, आपने दो एग्जांपल लिए, ज़ोमैटो और ट्रेंट। मैं ज़ोमैटो से शुरुआत करता हूँ पहले। ज़ोमैटो का I P O आया, शानदार लिस्टिंग हुई, उसके बाद आ, बड़ी करेक्शन आई स्टॉक में, बावन पचपन तक आया, वहाँ एक बॉटम बना, वहाँ से लेकिन अब इस लेवल पर आ गया है कि शायद निफ्टी का स्टॉक भी बन जाए। इसकी कहानी से क्या लेसन मिलते हैं और क्या अब ये स्टॉक जो है वो एक्सट्रीम पेसिमिज्म से कंप्लीट यूफोरिया में आ गया वापस?
Yeah, so see, मैं normally stock के बारे में I don't like to speak, and it's a great company which I have great admiration for and we have also benefited from it. But because I gave you Infosys example, which is our dearest, closest to heart company, इसकी भी I gave in that manner that आज ये तीस बिलियन डॉलर रफली मार्केट कैप हो गया है and they are so smart कि उन्हें भी पता है कि you know valuation is fantastic, इसलिए वो भी शायद आगे अपना क्यू I P कर लें and tactically also is the right thing to preempt what Swiggy is trying to do.
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
Uh, what they have built as a business, hats off, fantastic. But अगर आपको तीस बिलियन डॉलर की कंपनी यानी कि ढाई लाख करोड़ से ज़्यादा मार्केट कैप हो गया है and like I said our return expectation है कि दस साल में एटलीस्ट चार गुना हो जाए, तो तीस से एक सौ बीस बिलियन की जर्नी होगी, यानी दस लाख करोड़ का मार्केट कैप होना चाहिए।
हम्म हम्म
दस साल में the company will be fairly a built out company. Like today we count Infosys was a, then a growth company, now it's a fairly built out company. Let's say तीस का पी हो गया, तो आपको ऑलमोस्ट तीन चार बिलियन डॉलर प्रॉफिट कमाना है। आज आपका प्रॉफिट समझिए कितना, सौ डेढ़ सौ मिलियन डॉलर है, तो जो मल्टीपल है is paying so much for the future कि profit must grow three times of your expected return in the stock annually, which is very difficult to do. I'm not saying it's impossible, but like I said, asymmetrical bet. पचास पचहत्तर में तो पूरा गांव टूट गया था उसके ऊपर कि if you divide आज uh, कितना पौने तीन सौ का भाव है एंड uh, इसको आपसे डिवाइड बाय सिक्स तो सो चार पाँच बिलियन में जब आप ले रहे थे, आप हाँ।
हम्म हम्म चलो पचास ना करो साठ भी कर लो तो भी फोर पॉइंट फाइव के करीब हो गया।
दस साल में मेरा दस गुना हो सकता है क्या, पचास बिलियन हो सकता है, चांस है, संभावना है, बट तीस आज आज ही कर दिया आपने तो पचास का odds is not interesting from today's point of view.
हाँ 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 हाँ, मतलब entry point के हिसाब से वो थोड़ा सा।
So like I said, companies are always great.
हाँ
What the investor has to do is investor's business.
हाँ
कि आज आप प्राइसिंग रॉन्ग कर दें, then you can't blame Infosys. अगर सोलह हज़ार में आपने इन्फोसिस ले लिया था दो हज़ार में, you can't blame Infosys for that. Company performed.
हाँ
Her cycle में देखा गया। उसके पहले नाइन्टीज़ के दशक में हिंदुस्तान लीवर होता था, हम हर दिवाली शो में हिंदुस्तान लीवर का रिकमेंडेशन होता था, बारह साल नो परफॉर्मेंस। फिर Infosys and all the others, Wipro तो खैर चौबीस साल से परफॉर्मेंस नहीं हुआ है in the stock, although they have done well and hats off to what Mister Premji has achieved.
But same way दो हज़ार आठ का जो टॉप बना था, like I said, D L F, Reliance, how long it took to come back from that cycle.
हाँ, D L F तो अभी तक पानी पहुंचा। हाँ
आज आप बात कर रहे हैं जैसे H D F C, Kotak के बारे में, it takes ten ten years to come back from from the previous highs and compound.
हाँ।
Actually we are interested in compounding. Company does well, investor का entry point is the problem.